हमने क्वेश्चन जितने एडजस्टमेंट किए हैं अभी तक, उस एडजस्टमेंट पे बेसिस पे एक क्वेश्चन है। फोकस करना है कि मैं सॉल्यूशन कैसे करूंगा, जल्दबाजी की कोई ज़रूरत नहीं है। किस तरीके से हमें करना चाहिए क्वेश्चन हमेशा याद रखना। बहुत सारे बच्चे ना मिस्टेक्स करते हैं जिसकी वजह से लास्ट तक उनका आंसर मैच नहीं होता एग्जाम में भी। तो वो गलती मत करना जो कि बाकी बच्चे करते आ रहे हैं काफ़ी टाइम से। सबसे पहले तो मैंने एक फॉर्मेट बना लिया है पहले से ब्लैंक। अब हमें क्या करना चाहिए, हमें पता है कि ट्रेडिंग अकाउंट कितने हद मार के इतने लाइनों में चला जाता है। जैसे कि मुझे अंदाजा है कि ट्रेडिंग अकाउंट इससे ज़्यादा तो नहीं खींचेगा, यानी 10 लाइन मैंने आपको एक अंदाजा दे रखा है पहले से। ये ट्रेडिंग हो गया, ये पी एंड एल हो गया, ये बैलेंस शीट। हमें पहले कौन सा अकाउंट बनाना चाहिए, ऐसा कभी नहीं होना चाहिए। कहीं कोई बच्चा सोचे कि हमें पहले बनाना चाहिए ट्रेडिंग, ऐसा नहीं है। जो इंफॉर्मेशन है पहले पुट करेंगे। लेकिन क्वेश्चन करने का तरीका क्या है, सबसे पहले हमें एडजस्टमेंट पढ़ लेना है और जो भी आपके क्वेश्चंस पेपर में या आपके बुक में जो क्वेश्चन नंबर वन है आपके ts grewal का, उसके अंदर आपको डॉट लगा लेना है। सर एडजस्टमेंट पढ़ने के बाद उसके ऊपर डॉट क्यों लगाना है? ताकि हमें उसे बाहर की साइड नहीं लिखेंगे, किसके अंदर लिखेंगे, अंदर। अगर पढ़ने के बाद आपको याद रह जाता है तो वो भी डॉट नहीं लगाना आपने, ठीक है ना। तो हम करेंगे क्वेश्चन नंबर वन, और क्वेश्चन नंबर वन के सबसे पहले क्या ध्यान देने के लिए बोला, एडजस्टमेंट। एडजस्टमेंट में पहला एडजस्टमेंट किससे रिलेटेड है बता सकते हो? एडजस्टमेंट क्या है? Closing stock. दूसरा है depreciation plant and machinery and delivery vehicles, दो चीजों पे डिप्रिसिएशन है। इसके बाद अनपेड रेंट, अनपेड रेंट का दूसरा नाम क्या था? आउटस्टैंडिंग, ठीक है ना। तो क्या एडजस्टमेंट होगा, तो हमने एडजस्टमेंट करा है तो वो अभी हम देख लेंगे। मेजरली हमें पता है कि क्लोजिंग स्टॉक पे ध्यान रखना है और हमें एक रखना है किस एसेट्स पे, प्लांट एंड मशीनरी और व्हीकल्स पे, और बाकी हमारा आगे इंफॉर्मेशन अनपेड क्या है हमारा, रेंट के ऊपर ध्यान रखना है। यानी रेंट जब कभी भी आएगा तो हम बाहर नहीं लिखेंगे, अंदर लिखेंगे। क्यों भाई अंदर? क्योंकि इसमें ऐड होगा हमारा। अब प्लांट एंड मशीनरी आता था तो प्लांट एंड मशीनरी कहां लिखते हैं हम, सीधा एसेट्स में, और इधर लिख दिया। अब ऐसे नहीं करना, हमें अंदर लिखना है, रीजन बीइंग इसके ऊपर एडजस्टमेंट है। समझ रहे हो बात मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं, यहां तक क्लियर है? तो एक एक करके पढ़ते जाएंगे और करते जाएंगे। सबसे पहला वर्ड गिवन है कैपिटल एक लाख नब्बे हजार रुपए आपको, ठीक है ना। कैपिटल कितने रुपए का गिवन है आपको? एक लाख नब्बे हजार। तो मैंने यहां लिखा कैपिटल कैपिटल एक लाख नब्बे हजार, और आपको पता है कैपिटल इनसाइड लिखा जाता है, ठीक है। इससे अगला क्या गिवन है बताइए? इससे नेक्स्ट जो गिवन है हमारे पास वो गिवन है हमें ड्राइंग, और ड्राइंग हमारा हमेशा कैपिटल में से माइनस होगा, हम लेस कर देंगे। आपने ध्यान से सुनना है सिर्फ। ड्राइंग, ड्राइंग मैं लेस करने जा रहा हूं यहां पे सात हजार रुपए, ठीक है ना। आपको बस क्रॉस वेरीफाई करना है, अगर कोई मिस्टेक होगा तो आपने बताना है, ठीक है, ध्यान से सुनना है। तो आपका सात हजार रुपए। प्लांट एंड मशीनरी एक लाख बीस हजार, we know very well कि इस पे एडजस्टमेंट है, तो प्लांट एंड मशीनरी हमारा एसेट्स का पार्ट है, तो मैंने लिखा plant and machinery, short form में लिख दिया एक लाख बीस हजार अंदर की साइड लिखा है। क्यों लिखा है, पर्पस क्लियर होना चाहिए। डिलीवरी व्हीकल्स है आपका, और ये है डिलीवरी व्हीकल्स हमारा, तो इसके नीचे अब सर लाइन छोड़ना पड़ेगा ना, हम यहीं पे तो नहीं लिख सकते, तो बिल्कुल इसके बाद दो लाइनें छोड़नी है आपने, एक एडजस्टमेंट के बाद दो लाइनें छोड़नी है, तो मेरे लिए यहां तक दो लाइन ही है। इसके बाद हमारा गिवन है डिलीवरी व्हीकल, डिलीवरी वैन बोल दूं मैं या व्हीकल्स बोल दूं, मैं वी लगा देता हूं, ठीक है ना, व्हीकल शॉर्ट फॉर्म में लिख दिया। छब्बीस हजार मैंने कहा लिखा, इनसाइड में लिखा, क्लियर। आगे देखते हैं डेटर, डेटर पे कोई एडजस्टमेंट है नहीं, तो इसके बाद भी तीन लाइन छोड़ के फिर लिखना है आपने डेटर, और डेटर का जो अमाउंट है हेयर वो छत्तीस हजार रुपए है, ठीक है। इसके बाद डेटर के बाद अगला देखते हैं क्रेडिटर। क्रेडिटर हमारे लिए क्या होता है, लाइबिलिटी, तो यहां लिखेंगे क्रेडिटर। सर इतना गैप क्यों, क्योंकि यहां प्रॉफिट वगैरह ऐड करेंगे इसलिए थोड़ा गैप देके ही लिख लेते हैं। क्रेडिटर कितने का है, छब्बीस हजार रुपए का। उसके बाद गिवन हमें है परचेज। परचेज पता है सबसे पहले सबसे फर्स्ट लेवल पे हमारा होता है ओपनिंग, पहले हम ओपनिंग स्टॉक नहीं पता, बाद में पता चल जाएगा। और हम अब लिखेंगे परचेज, और परचेज अमाउंट जो है वो है हमारा बीस हजार। इनसाइड में लिख रहे हैं परचेज सेल्स, तो इनसाइड ही लिखना चाहिए। सेल्स बयालीस हजार, बाय में लिखेंगे सेल्स, और यहां लिखा मैंने बयालीस हजार, ठीक है। वेजेस आठ हजार रुपए, नाउ वेजेस पे कोई एडजस्टमेंट नहीं है, यहां दो लाइन छोड़ के फिर लिखना है हमें वेजेस, वेजेस हमारा है आठ हजार। कुछ लाइनें आपके जब रजिस्टर के अंदर इलेवेंथ क्लास के अंदर मैं सभी बच्चों को बोलूंगा, एक दो लाइन अगर आपका वेस्ट भी हो जाता है ना तो चिंता करने की बात नहीं है, लेकिन एक दो लाइन अगर कम पड़ गया क्वेश्चन दोबारा करना पड़ेगा, इस बात का ध्यान रखना आप, ठीक है ना, क्योंकि उसमें एडजस्टमेंट हो नहीं सकता, आपको दोबारा ही करना पड़ेगा। कैश एट बैंक एसेट से छब्बीस हजार, तो डेटर के जस्ट नीचे लिख सकते हैं, कोई एडजस्टमेंट नहीं है। कैश एट बैंक कितने का है? छब्बीस हजार का। नाउ आपका सैलरी आठ हजार है और इसके ऊपर एडजस्टमेंट नहीं था कोई भी, तो पी एंड एल का पार्ट है। सैलरी हमारा सीधा मैंने लिखा आठ हजार रुपए। इसके बाद आगे गिवन है आपको repairs, repairs P and L का पार्ट है तो टू रिपेयर्स कोई एडजस्टमेंट भी नहीं था, और रिपेयर है हमारा गिवन उन्नीस सौ रुपए, ठीक है ना। देखो मैं, मेरे मन में ये नहीं है कि मेरा ट्रेडिंग बन जाए, मैं तो पहले सारे आइटम को ट्रांसफर कर रहा हूं इधर उधर। इसके बाद आपको गिवन है रिपेयर्स के बाद स्टॉक ओपनिंग सोलह हजार का पहले से लिखा हुआ था, सिर्फ अमाउंट फिल कर दिया। इसके बाद क्या गिवन है हमें? रेंट गिवन है। हाँ, इस पे जरूर एडजस्टमेंट था तो मैं इसलिए रेंट को कहां लिखने वाला हूं, अंदर इनसाइड में लिखेंगे। रीजन मैंने आपको बताया क्यों लिखा जा रहा है। रेंट के बाद मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस, मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस हमेशा याद रखना फैक्ट्री के अंदर होता है, ये ट्रेडिंग का पार्ट होता है, ठीक है ना। तो मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस यहां लिख देते हैं, मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस, और ये कितने का है? पंद्रह सौ रुपए का। बिल्स पेबल बताओ क्या होता है? लाइबिलिटी होता है बिल्स पेबल, तो बिल्स पेबल यहां आ जाएगा हमारा, बिल्स पेबल लाइबिलिटी है, और ये आ जाएगा तेईस हजार पांच सौ रुपए, ठीक है ना। इसके बाद बेड डेट्स दे रखा है, बेड डेट्स हमारा खर्चा होता है, नुकसान होता है, तो पी एंड एल के डेबिट साइड, लेकिन यहां नहीं लिख सकते, थोड़े लाइन गैप देके दो line. Bad debts, bad debts कितने का है हमारा जी? हमारा बेड डेट्स है पांच हजार। किसी को कोई प्रॉब्लम यहां तक? इसके बाद कैरेज इनवर्ड, कैरेज इनवर्ड की हम बात कर रहे हैं तो ट्रेडिंग का पार्ट है, तो सिंपल हम यहां लिख देंगे to carriage inward, carriage inward sixteen hundred. सारा इंफॉर्मेशन डन। अब इसके बाद हमें पता ही क्या करना चाहिए, एडजस्टमेंट कर लेना चाहिए, ठीक है ना। एडजस्टमेंट की बात करें तो पहला है क्लोजिंग स्टॉक, तो उस एडजस्टमेंट को क्लोजिंग स्टॉक एडजस्टमेंट में हो, आप सभी ने एडजस्टमेंट अभी लिखा है, तो कहां कहां जाएगा? दो जगह, सोचिए कहां जाएगा। एक जाएगा हमारा ट्रेडिंग के बाय साइड में, है ना, क्लोजिंग स्टॉक अभी लिखा है ना, अमाउंट क्या है बताइए अमाउंट एक बार आप, सोलह हजार रुपए। दूसरी क्या, दूसरी एंट्री भी करनी पड़ेगी क्या इसकी, क्योंकि एडजस्टमेंट है और एडजस्टमेंट की कितनी एंट्री, दो, तो दूसरी एंट्री यहां चला जाएगा हमारा क्लोजिंग स्टॉक सोलह हजार रुपए। नेक्स्ट हम देखते हैं, कहता है कि डेप्रीसिएशन लगाओ प्लांट एंड मशीनरी पे, और ये परसेंटेज दे रखा है हमें दस परसेंट, तो हम प्लांट एंड मशीनरी में से घटा देंगे। एडजस्टमेंट में यही कहा था कि एसेट्स में से घटा दीजिए और प्रॉफिट एंड लॉस में दिखा दीजिए, तो यहां से घटा देंगे, किस नाम से घटाएंगे पता है, डेप्रीशिएशन के नाम से, और कितने परसेंट, दस परसेंट है, दस परसेंट आएगा बारह हजार। ये मैंने ब्रैकेट लगाया और घटाया और ये लाइन खींच दिया। अब ये तो एक ही जगह हुआ, अभी एडजस्टमेंट क्या कहता है कितनी जगह जाना चाहिए, तो दूसरी जगह कहां लेके जाएंगे, पी एंड एल के डेबिट में डेप्रीशिएशन ऑन, मैं शॉर्ट फॉर्म लिख रहा हूं लेकिन आपने पूरा लिखना है एग्जाम में, बारह हजार रुपए। कोई दिक्कत यहां तक, यहां तक क्लियर है? साथ के साथ अभी ये एडजस्टमेंट खत्म नहीं हुआ, ये कहता है कि और भी डेप्रीशिएशन लगाइए डिलीवरी व्हीकल्स पे, तो यहां से भी लेस कर देंगे हम फिर से अगेन डेप्रीशिएशन के नाम से, और पंद्रह परसेंट अगर हम इसका निकालते हैं तो क्या आ रहा है, तीन हजार छह सौ, छब्बीस हजार का पंद्रह परसेंट तीन हजार नौ सौ, तीन हजार नौ सौ माइनस किया है ना, और इसके दूसरी एंट्री करनी है हमें, कहां करनी है, वही सबके साथ वही रूल अप्लाई होगा प्रॉफिट एंड लॉस के debit side, depreciation on plant and machinery. देखो ये क्वेश्चन ना दस से पंद्रह नंबर का आता है एग्जाम में, एडजस्टमेंट डला होता है सिर्फ उसमें और कुछ भी नहीं आता, सिंपल सा क्वेश्चन है ये, चैप्टर भी बहुत सिंपल है, सिर्फ आपको डिलीवरी व्हीकल्स, अच्छा हाँ मैं यहाँ पे डिलीवरी व्हीकल को डीवी कर देता हूँ, स्पेस की थोड़ी कमी है, ठीक है, समझ जाओगे डीवी का मतलब डिलीवरी व्हीकल्स है। दो एडजस्टमेंट डन हो चुके हैं, यहां तक कोई डाउट है क्या? चलिए हम तीसरे एडजस्टमेंट की बात करते हैं। तीसरा एडजस्टमेंट कहता है अनपेड रेंट। जी रेंट की बात कर रहा है, अनपेड तो हमें रेंट के ऊपर करना है। देखो इसलिए अंदर लिखा तो अब मुझे कोई समस्या नहीं है, मैं फटाफट क्या करूंगा यहां, अब एडजस्टमेंट ओपन करके देखिए, जब अनपेड का मतलब क्या होता है, आउटस्टैंडिंग। आउटस्टैंडिंग का क्या ट्रीटमेंट होता है आप एडजस्टमेंट में देख के बताइए कहां कहां जाएगा। अभी करवाया है, दो जगह जाएगा, कहां कहां,
ट्रायल बैलेंस में मतलब प्री ट्रायल बैलेंस या पी एंड एल में
एक्सपेंस में ऐड हो जाएगा और
एडजस्टमेंट की बात कर रहा हूं। एडजस्टमेंट में जब गिवन होगा तो एक जाएगा बैलेंस शीट के लाइबिलिटी और एक
trading
नहीं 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 नहीं, आप समझ ही नहीं रहे, जो मन में आ रहा है आप मत बोलो। मैंने लिखवाया है कि एड इन एक्सपेंस। अब एक्सपेंस मैंने ट्रेडिंग और अगर पी एंड एल लिखवाया है तो इसका मतलब नहीं कि हम ट्रेडिंग में भी दिखाएं और पी एंड एल, वहां और वर्ड का शब्द का इस्तेमाल है। तो भाई अगर जहां से रिलेटेड खर्चा है वहीं दिखाएंगे ना, तो ये चला जाएगा ऐड। ऐड का मतलब क्या होता है? प्लस, तो प्लस कर देंगे आउटस्टैंडिंग, मैं शॉर्ट फॉर्म लिख रहा हूं आउटस्टैंडिंग रेंट। और कितने रुपए दे रखा था हमें एडजस्टमेंट में? 500 रुपए। अब इसकी दूसरी एंट्री सोचो। पहली एंट्री करने के बाद बच्चे ज्यादातर क्या करते हैं, जल्दबाजी में, ओहो अब तो मेरा पी एंड एल बन जाएगा, छोड़ो, पहले उसको भूल जाते हैं। हमेशा याद रखना, दो एंट्री जब तक नहीं हो दूसरी आगे नहीं पढ़ना हमें। ये कर दिया क्या, दो एंट्री कर चुका हूं मैं? नहीं, एक और जगह जाना चाहिए। कहां जाना चाहिए? बैलेंस शीट के लाइबिलिटी साइड। किस नाम से? आउटस्टैंडिंग रेंट। तो देखो मैंने जितने भी ब्लू मार्कर से किए ना आपके सामने, ये सारा एडजस्टमेंट की बातें हैं, और बाकी ब्लैक मार्कर से जो किया है वो सारा नॉर्मल ट्रायल बैलेंस की इंफॉर्मेशन, आपको समझने में भी थोड़ा आसानी होगी। क्लियर? अब हमें ट्रेडिंग अकाउंट बनाना है, फिर पी एंड एल यानी टोटल करना है, सिंपल। चलो यहां कुछ नहीं आया तो कोई दिक्कत नहीं, बयालीस का बयालीस हजार लिख दिया। यहां भी कुछ नहीं आया तो हमने बीस हजार लिख दिया। देखते हैं टोटल, तो बयालीस हजार प्लस में सोलह हजार, ये आ गया फिफ्टी एट थाउजेंड। और यही टोटल उठा के इधर लिखते हैं हम नॉर्मली। और यहां पे क्या निकलता है, टू ग्रॉस प्रॉफिट, माइनस करते हैं सोलह हजार माइनस बीस हजार, आठ हजार, पंद्रह सौ और सोलह सौ, ये आ गया हमारा दस हजार नौ सौ। इस दस हजार नौ सौ को यहां नहीं छोड़ना आपने, क्या करेंगे बताइए? ट्रांसफर। आप सबने सीखा हुआ है, तो पी एंड एल में बाय साइड में लिख देंगे। अब आपको समझ में आ रहा होगा वो इससे पहले वाला जो बेसिक चैप्टर है उसमें हमें क्यों बनवाया गया पी एंड एल, सिर्फ इसलिए बनवाया गया ताकि अगले चैप्टर में आपको परेशानी ना हो। क्या उस चैप्टर में से पी एंड एल का क्वेश्चन आएगा? नहीं आएगा, यही तो आ रहा है पी एंड एल का क्वेश्चन, ठीक है ना, मेजरली। अब यहां से क्या निकालेंगे पी एंड एल, यही टोटल आ जाएगा हमारा दस हजार नौ सौ, जबकि मेरे को देखने में आ रहा है कि ये साइड बड़ा है, तो लॉस आएगा आठ हजार उन्नीस सौ और इसका टोटल आ जाएगा पांच हजार ना। टोटल करते हैं पैंतालीस सौ में पांच सौ जोड़ने के बाद पांच हजार आएगा, तो उन्नीस सौ और प्लस पांच हजार, फिर से पांच हजार, फिर बारह हजार, फिर थर्टी नाइन हंड्रेड, ये आ गया पैंतीस हजार आठ सौ ये, और सेम आ गया पैंतीस हजार आठ सौ इधर, और इस साइड क्या निकल के आ गया बाय नेट प्रॉफिट लॉस।
चौबीस नौ सौ का। क्या आ गया निकल के? चौबीस नौ सौ का लॉस आ गया, नेट लॉस आ गया। सर अब ये लॉस यहीं पे छोड़ना है या कहीं लेके जाए?
कैपिटल में माइनस करेंगे।
कैपिटल में माइनस होगा बिल्कुल, और ये लेस हो जाएगा हमारा नेट लॉस, शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूं चौबीस हजार। और ये सारे आंसर ना आपको एग्जाम आ, मतलब कि क्वेश्चन पेपर में तो जो आ, बुक है, बुक में गिवन है, क्वेश्चन पेपर में नहीं होगा, बुक में गिवन है आपको ये answer. Net profit GP check करते जा सकते हो। काफी सारे बच्चे पता है क्या करते हैं, जीपी नहीं आया क्वेश्चन ही छोड़ देंगे बुक से जब करते हैं तो। नहीं, आपने पूरा करना है एक बार। कई बार बुक के आंसर अगर गलत हुआ तो आप फाइनल लास्ट तक जाइए। अब हम देखते हैं एक नब्बे में से क्या क्या माइनस कर दें, सात हजार प्लस में चौबीस नौ सौ माइनस कर दें, one fifty eight one hundred. अब इसका टोटल कर लेते हैं, इसका टोटल करते हैं प्लस छब्बीस हजार प्लस तेईस पाँच सौ प्लस पाँच सौ, ये आ गया two zero eight one double zero. अब यही टोटल इसका भी आना चाहिए ऑटोमेटिक, ऐसा नहीं आपने जबरदस्ती करना है। एक लाख आठ हजार होगा ये माइनस करने के बाद, और छब्बीस हजार में से अगर मैं ये माइनस कर दूं तो आ जाएगा बाईस हजार एक सौ रुपये, ठीक है ना। तो बाईस एक सौ, एक लाख आठ हजार और छत्तीस हजार, छब्बीस हजार और सोलह हजार, तो ये आ गया बिल्कुल same two zero eight one double zero. अब ये जब हमने कर लिया, हमारा दोनों साइड जब मैच हो गया तो हमारा आंसर हंड्रेड परसेंट ठीक है। लेकिन कई बार बच्चे क्या करते हैं कि वो सोचते हैं, इतनी सी बात सोचते हैं कि दोनों साइड मैच हो जाना ही हंड्रेड परसेंट आंसर ठीक है, तो वो क्या करते हैं, इधर का अमाउंट जबरदस्ती इधर लिख देंगे, इधर का अमाउंट इधर, वो चीजें गलत है, मैंने पहले भी बोला उसमें आपके ज्यादा मार्क्स कटेंगे। दूसरी बात, ये जब मैच हो जाता है ना तो कई बार गलत भी कुछ बच्चे करते हैं ना तो उनका भी मैच हो जाता है। एग्जाम में ज्यादातर बच्चे क्या करते हैं, मेरा तो बैलेंस शीट मैच हो गया, अच्छा तेरा मैच हो गया तो ठीक है, तो फिर इसका मतलब आप क्या सोचते हो कि हम तो श्योर ही हो गए भाई तुम्हारा गलत तो नहीं है, तुम्हारा मैच हो गया, तो तुम बस बैलेंस शीट का टोटल बता दो, बाकी हम कर लेंगे। फिर बच्चे क्या करते हैं एग्जाम के अंदर, ठीक है हमारा तो मैच नहीं हो रहा, उसका बैलेंस शीट का टोटल कुछ और है, मेरा कुछ और आ रहा है, उसका तो मैच है यानी उसका ठीक होगा, जो उसने लिखा वही दोनों साइड लिख देते हैं। ये कहानी दोहराया जाता है एग्जाम के अंदर, जिससे एग्जामिनर गलत करता है। अब मैं आपको एक बात बताऊं, मैं क्लोजिंग स्टॉक सपोज करो मैं लिखता ही नहीं, भूल गया एडजस्टमेंट लिखने, तब भी बैलेंस शीट मैच हो जाएगा। अगर मैं डेप्रीशिएशन लगाना भूल जाऊं तब भी बैलेंस शीट मैच हो जाएगा। यानी अगर कंप्लीट ओमिशन होता है ना, तो जब कोई चीज हम भूल जाते हैं तो दोनों साइड ही गलती हो रही है। अकाउंट्स किस मापदंड पे चलता है, डेबिट और अगर क्रेडिट में गलती कर दिया या डेबिट में गलती कर दिया, वो गलती तो पकड़ी जा सकती है, लेकिन वो गलती जो आपने डेबिट क्रेडिट कहीं किया ही नहीं है या दोनों साइड बराबर कर दिया है, तो वो गलती पकड़ना मुश्किल है बहुत ज्यादा। मान लो क्लोजिंग स्टॉक अगर मैं नहीं दिखाता तो यहां भी नहीं दिखाया, यहां भी नहीं दिखाया, तो ये 16,000 से कम आ जाएगा और लॉस भी हमारा 16,000 रुपए से क्या होगा, कम हो जाएगा, दोनों साइड हो गया ना मैच। तो इसलिए एग्जाम के अंदर किसी भी बच्चे का बैलेंस शीट मैच हो जाए तो उसके ऊपर भरोसा नहीं करना कि उसका सही है, आपको अपना करना है, ठीक है ना। तो चलिए आप नोट करिए अब फटाफट। हमारा था ये क्वेश्चन नंबर वन आपके बुक का, इसके बाद हम आगे देखेंगे। नोट करिए पहले इस क्वेश्चन को पूरे को।